हेलो स्टूडेंट्स, मैं Aziz Bohra आप सभी का apna wala यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। इस वीडियो से और यूट्यूब से मेरी जो भी अर्निंग होगी या जो अर्निंग हो रही है उसका टेन परसेंट गरीब बच्चों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करने में किया जाएगा, तो सपोर्ट करते रहिए। तो आज हम eleventh class physics chapter number nine mechanical properties of solid का NCERT की टेक्स्ट बुक में गिवन एग्जाम्पल नंबर 9.1 सॉल्व करेंगे। इस एग्जाम्पल को मैं बहुत ही अच्छे से बहुत ही ईजी वे में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। तो क्या है आज का हमारा टॉपिक? आज का हमारा टॉपिक है NCERT की बुक में गिवन एग्जाम्पल नंबर 9.1। क्या है उसका statement? A structural steel rod has a radius of ten to the ten millimetre and a length of one metre. हमारे पास क्या है कि स्टील की रॉड है, तो यहाँ मैं एक ड्रॉ कर देता हूँ स्टील की रॉड। ठीक है, ये मैंने एक स्टील की रॉड ड्रॉ कर दी। अब इसमें हमसे आगे क्या गिवन है कि ये जो स्टील की रॉड है इसका ये जो रेडियस है, ये रेडियस कितना गिवन है हमें टेन मिलीमीटर। तो आर की वैल्यू हमें गिवन है, कितनी गिवन है टेन मिलीमीटर। अब ये वैल्यू मिलीमीटर में गिवन है और हम तो हमेशा हर वैल्यू किस में लेते हैं एसआई यूनिट में, तो ये इस मिलीमीटर को हमें किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा मीटर में, क्योंकि लेंथ की एसआई यूनिट क्या होती है मीटर। इसलिए इस मिली, हमें पता है जो मिली है, मिली का मतलब होता है ten to the power minus three. Milli का मतलब क्या होता है ten to the power minus three. तो मिली की स्पेस पर हमने क्या लिख दिया ten to the power minus three. तो मिलीमीटर किस में कन्वर्ट हो गया मीटर में। अब ये जो टेन है इसकी पावर कुछ नहीं है, मतलब कितनी है वन, किस जिसकी पावर कुछ भी नहीं हो इसका मतलब उसकी पावर कितनी है वन। तो इस टेन की पावर वन है, इस टेन की पावर माइनस थ्री है, दोनों के बेस सेम है, दोनों मल्टीप्लिकेशन में है। तो जब पावर, जब बेस सेम हो और कोई दो वैल्यू मल्टीप्लिकेशन में हो तो उनकी पावर का क्या हो जाता है एडिशन। तो ये वन, लेकिन एडिशन होना था, लेकिन यहाँ माइनस का साइन है इसलिए क्या हो जाएगा सब्सट्रैक्शन हो जाएगा। तो वन माइनस थ्री कितना हो जाएगा ten to the power minus two metre. तो ये हमारी क्या आ गई रेडियस। फिर हमें उसकी क्या गिवन है लेंथ, लेंथ मतलब एल की वैल्यू गिवन है, कितनी गिवन है वन मीटर। और कुछ गिवन है क्या? फिर उसके बाद हमें गिवन है a hundred kilo newton force stretched it along its length, कि इसकी ये जो लेंथ है इस लेंथ के अलोंग हमने क्या अप्लाई किया फोर्स अप्लाई किया। कितना फोर्स अप्लाई किया वो हमें गिवन है, वो फोर्स है हंड्रेड किलो न्यूटन। फोर्स कितना अप्लाई किया हमने हंड्रेड किलो न्यूटन। किलो का मीनिंग क्या होता है? देखो आप अगर यू फेसबुक चलाते होंगे या यूट्यूब पर ही अगर आप देखते होंगे किसी के टेन के फॉलोवर है, किसी का वन के फॉलोवर, वन के, के का मतलब क्या होता है थाउजेंड, के का मतलब क्या होता है थाउजेंड, वन के फॉलोवर मतलब one kilo follow, one kilo follower मतलब वन थाउजेंड फॉलोवर। किलो का मतलब क्या होता है थाउजेंड, किलो का मतलब क्या होता है, किलो का मतलब होता है थाउजेंड। तो इस किलो की स्पेस पर मैंने क्या लिख दिया थाउजेंड, और वो जो न्यूटन है वो तो एज इट इज़। अब थाउजेंड में कितने ज़ीरो है, 1 2 3, 3 0, तो थाउजेंड को ही हम क्या लिख सकते हैं, थाउजेंड को ही हम लिख सकते हैं ten to the power three. Thousand को ही हम क्या लिख सकते हैं, ten to the power three. Ten to the power three क्यों लिख सकते हैं, इसका मीनिंग है 1 के बाद कितने ज़ीरो, 3 0, तो इसलिए हमने थाउजेंड को क्या लिख दिया, ten to the power three. फिर से इस, ये क्या है, 100 है, हंड्रेड, हंड्रेड को ही हम क्या लिख सकते हैं, टेन स्क्वायर, मतलब 1 के बाद कितने ज़ीरो, 2 0, तो 100 को मैंने लिख दिया टेन स्क्वायर, थाउजेंड को मैंने लिख दिया टेन क्यूब, तो दोनों के बेस सेम है तो पावर का फिर से क्या हो जाएगा, एडिशन, तो 2 प्लस 3 कितना हो जाएगा, 5, तो ten to the power five newton. ये तो हमारा क्या आ गया, फोर्स। फिर उसके बाद हमसे और कुछ गिवन है क्या, its length calculate stress elongation and strain. हमें क्या कैलकुलेट करना है, स्ट्रेस कैलकुलेट करना है, स्ट्रेन कैलकुलेट करना है एंड एलोंगेशन कैलकुलेट करना है। और हमें और कुछ गिवन है क्या, Young modulus of structural steel is 2.0 into ten to the power eleven newton per metre square. मतलब हमें यंग मॉड्यूलस फाई की वैल्यू गिवन है, कितने गिवन है, 2 into ten to the power eleven newton per metre square या न्यूटन मीटर माइनस टू। जो चीज़ें गिवन थी वो हमने लिख ली। अब हमें सबसे पहले तो क्या निकालना है, स्ट्रेस। तो स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या होता है, क्या होता है स्ट्रेस का फॉर्मूला, स्ट्रेस का फॉर्मूला होता है, बोलो जल्दी से, force per unit area, force upon area ही क्या होता है, स्ट्रेस होता है। अब हमने ये कंसिडर करके रखा है कि एक साइड से हमने रॉड को क्या कर दिया फिक्स, और दूसरे साइड से हमने क्या अप्लाई किया था उस पर फोर्स। कितना फोर्स अप्लाई किया था, फोर्स की वैल्यू पुट कर देते हैं। तो हमने फोर्स अप्लाई किया था कितना, ten to the power five newton. तो यहाँ लिख दिया मैंने फोर्स की स्पेस पर ten to the power five newton, मैं नहीं लिख रहा हूँ, वो अंडरस्टूड है, ठीक है। और ए एरिया, एरिया हमें कहीं पर गिवन है कि एरिया कहीं पर गिवन नहीं है। अब हमें यहाँ ध्यान रखना है कि एरिया की अगर हम बात कर रहे हैं तो एरिया मतलब इस रॉड का, अगर ये स्टील की रॉड है तो उसका डायमीटर, ठीक है, एरिया मतलब उस स्टील का डायमीटर, डायमीटर या यूँ कहें इसका क्रॉस सेक्शन का एरिया, ये जो क्रॉस सेक्शन है इसका एरिया, और ये जो क्रॉस सेक्शन है, ये जो क्रॉस सेक्शन है इसका शेप कैसा है, सर्कल के जैसा। मतलब एरिया किसका एरिया लेंगे, इस सर्कल का एरिया, इस सर्कल का एरिया, और सर्कल का एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। सर्कल के एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तो इसीलिए इस एरिया की स्पेस पर हम क्या लिख सकते हैं, इस एरिया की स्पेस पर हम लिख सकते हैं पाई आर स्क्वायर. तो पाई की वैल्यू हमें पता है, पाई की वैल्यू कितनी होती है, पाई की वैल्यू होती है three point one four into R. R की वैल्यू कितनी है, आर की वैल्यू है ten to the power minus two, तो आर की स्पेस पर लिख दिया मैंने ten to the power minus two, और आर का होल स्क्वायर है तो उसका मैंने क्या लगा दिया, होल स्क्वायर। इतना क्लियर है। अब इसके बाद हमने क्या किया, हमने कहा ये लिखा है ten to the power five upon में ये क्या लिखा है three point one four into ten to the power minus two, और उसकी भी पावर कितनी है, उसकी पावर है टू। तो पावर के पावर का क्या हो जाता है मल्टीप्लिकेशन, पावर की पावर का क्या होता है मल्टीप्लिकेशन। तो माइनस टू इंटू टू कितना हो जाएगा ten to the power minus four. अब ये माइनस फोर जब ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा प्लस का फोर, तो ये पावर कितनी हो जाएगी ten to the power five into ten to the power four upon three point one four. इतना क्लियर है। अब इसी को हम क्या लिख सकते हैं, इसी को हम लिख सकते हैं दोनों की पावर बेस सेम है तो पावर्स का एडिशन, तो ten to the power nine upon three point one four लिख सकते हैं क्या, बेस सेम होने पर पावर्स का एडिशन फाइव प्लस फोर नाइन। इसी को हम लिख सकते हैं ten into ten to the power eight upon three point one four लिख सकते हैं क्या, पावर नाइन है तो इसको हमने टेन, इस टेन की पावर कुछ नहीं है मतलब कितनी है वन, तो वन प्लस एट फिर से कितना हो जाएगा नाइन, तो मैंने लिख दिया ten into ten to the power eight. Ten में अगर हम थ्री पॉइंट वन फोर से डिवाइड करेंगे, टेन को अगर हम क्या करें थ्री पॉइंट वन फोर से डिवाइड कर दे तो हमारे पास आ जाएगा थ्री पॉइंट वन एट। कितना आ जाएगा थ्री पॉइंट वन एट। तो टेन को हमने डिवाइड कर दिया किससे थ्री पॉइंट वन फोर से, और ये जो ten to the power eight है वो तो एज इट इज़, और ये हमारे पास क्या आ गया स्ट्रेस। ये किसकी वैल्यू आई हमारे पास, ये स्ट्रेस की वैल्यू आ गई। और स्ट्रेस की एसआई यूनिट क्या होती है, क्या होती है स्ट्रेस की SI unit, newton per metre square. तो हमारे पास स्ट्रेस की वैल्यू आ गई, कितनी आई three point one eight into ten to the power eight newton per metre square. या इसी को हम पर मीटर स्क्वायर की स्पेस पर मीटर की पावर माइनस टू भी लिख सकते हैं, इसको इस टाइप से भी लिख सकते हैं न्यूटन मीटर माइनस टू। तो स्ट्रेस कैलकुलेट करने के लिए कहा था हमने, स्ट्रेस कैलकुलेट कर लिया। फिर उसके बाद हमें क्या कहा है इलोंगेशन। इलोंगेशन मतलब क्या होता है चेंज इन लेंथ। इलोंगेशन का मतलब क्या होता है चेंज इन लेंथ। तो अगर हमें चेंज इन लेंथ कैलकुलेट करना है तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे formula Young's modulus Y is equal to stress upon strain. कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, Young's modulus stress upon strain. यहाँ पर स्ट्रेस कौन सा स्ट्रेस है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस। स्ट्रेन कौन सा स्ट्रेन है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, क्योंकि यहाँ पर लेंथ में चेंज आएगा, लेंथ के अलोंग हमने फोर्स लगाया है तो चेंज किस में आएगा, लेंथ में। फ्रैक्शनल चेंज किस में आएगा, लेंथ में। फोर्स कहाँ अप्लाई हुआ, लेंथ के डायरेक्शन में, इसलिए ये स्ट्रेस कौन सा है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस, और स्ट्रेन कौन सा है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। मतलब अगर फोर्स किसके डायरेक्शन में, लेंथ के डायरेक्शन में, तब जो स्ट्रेस होता है वो कौन सा स्ट्रेस होता है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस। और अगर लेंथ में चेंज आ रहा है तो लेंथ में जो फ्रैक्शनल चेंज है उसी को हम क्या कहते हैं, स्ट्रेन। अब हमें क्या निकालना है, ये स्ट्रेन यहाँ पर डिवाइड में इधर आकर मल्टीप्लाई में आ जाएगा, वही यहाँ पर मल्टीप्लाई में इधर आकर डिवाइड में आ जाएगा। तो हमारे पास नेक्स्ट स्टेप क्या आ जाएगी, हमारे पास नेक्स्ट स्टेप आ जाएगी strain is equal to stress upon Y. ये स्टेप आएगी क्या, वहाँ यहाँ ऊपर था इधर आकर नीचे आ गया, स्ट्रेन इधर नीचे था इधर आकर ऊपर आ गया, वेल ये वैल्यू आ गई। अब स्ट्रेन, स्ट्रेन का फॉर्मूला क्या होता है, डेल एल अपॉन एल। जब कौन सी स्ट्रेन हो, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। स्ट्रेस, स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। और वाई, वाई क्या है हमारा, वाई है हमारा मॉड्यूलस ऑफ यंग्स मॉड्यूलस, उसकी वैल्यू हमें गिवन है, अभी उसको चलो एज इट इज़ रहने देते हैं। ये एल यहाँ पर डिवाइड में है, इक्वल टू के उधर जाकर मल्टीप्लाई में हो जाएगा, एल इधर डिवाइड में इक्वल टू के उधर जाकर मल्टीप्लाई में। तो नेक्स्ट स्टेप क्या आ जाएगी, del L is equal to F upon A upon Y, और उसके मल्टीप्लाई में क्या आ गया, एल, ठीक है। तो हमें डेल एल की वैल्यू निकालनी है, चेंज इन लेंथ मतलब एलोंगेशन निकालना है तो निकाल लेते हैं। तो F upon A, F upon A या यूँ कहीं स्ट्रेस, स्ट्रेस की वैल्यू तो है हमारे पास कितनी है, three point one four into ten to the power eight, तो यहाँ मैंने लिख दिया ten to the power eight. F force per unit area मतलब स्ट्रेस, स्ट्रेस की वैल्यू तो है हमारे पास, वो लिख दी। अपॉन वाई, वाई की वैल्यू कितनी है हमारे पास, वाई की वैल्यू है two into ten to the power eleven, ten to the power eleven. Length, length कितनी है उसकी, लेंथ है वन मीटर, तो इंटू वन। क्लियर है इतना। अब देखो थ्री पॉइंट वन एट को टू से अगर डिवाइड करेंगे तो ऐसा कंसिडर कर लो ये कितना लिखा है, थ्री एटीन लिखा है, थ्री एटीन। तो थ्री एटीन का हाफ कितना होता है, थ्री एटीन का हाफ होता है वन फिफ्टी नाइन। थ्री एटीन का हाफ कितना होता है, वन फिफ्टी नाइन। अब थ्री का हाफ कितना होता है, वन पॉइंट फाइव, तो ये किसकी वैल्यू रहेगी, one point five nine. Three eighteen का हाफ कितना होता है, वन फिफ्टी नाइन, ठीक है। वन डिजिट के बाद यहाँ पर पॉइंट था, यहाँ भी वन डिजिट के बाद पॉइंट लगा दिया। ये इजी मेथड है कि थ्री का हाफ वन पॉइंट फाइव होगा तो थ्री पॉइंट वन नाइन का हाफ कितना हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव नाइन। आप चाहे तो डिवाइड करके देख सकते हैं। इन टू में ये कितना लिखा है, ten to the power eight, ये कितना लिखा है, ten to the power eleven, वो ऊपर जाएगा तो उसकी पावर कितनी हो जाएगी, माइनस इलेवन। न्यूमरेटर से डिनोमीटर में और डिनोमीटर से जब न्यूमरेटर में ले जाते हैं तो पावर का साइन चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर लिखा है हमारे पास one point five nine into एट बेस सेम होने पर पावर्स का एडिशन, तो eight minus eleven, eight minus eleven कितना हो जाएगा, ten to the power minus three. Eight में से इलेवन को माइनस करेंगे तो कितना होगा, ten to the power minus three, इतना आ गया। ये क्या है हमारे पास, चेंज इन लेंथ। ये वैल्यू किस में आई हमारे पास, ये वैल्यू आई मिलीमीटर में। ये नहीं, ये वैल्यू किस में आई, मीटर में। ऐसा यूनिट क्या है मीटर, तो ये वैल्यू आ गई हमारी मीटर में। अब इसको अगर हमें किस में कन्वर्ट करना है, इसको हम अगर मिलीमीटर में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हमें पता है ten to the power minus three किसके इक्वल होता है, मिली के इक्वल होता है। तो इस पूरे के स्पेस पर हम क्या लिख सकते हैं, मिली। तो हमारे पास del L, del L is equal to क्या आ जाएगा, one point five nine millimetre. Ten to the power minus three के स्पेस पर हमने लिख दिया मिली, तो ये आ गया चेंज इन लेंथ। तो हमें चेंज इन लेंथ मतलब एलोंगेशन निकालना था, वो हमने निकाल लिया। अगर ये वैल्यू हमें किस में निकालनी है, परसेंट में, ये वैल्यू अगर हमें क्या निकाल किस में निकालनी है, परसेंट में। तो अगर परसेंट में निकालनी है तो परसेंट में निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। किससे मल्टीप्लाई करेंगे, हंड्रेड से। हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास वैल्यू किस में आ जाएगी, परसेंट में। तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया, हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया, इसी को हम क्या लिख सकते हैं, टेन स्क्वायर। तो ये पावर कितने, ten to the power minus three, और ये कितने, टेन टू द पावर टू. तो माइनस थ्री और प्लस का टू कितना हो जाएगा, माइनस वन। तो इसी को हम क्या लिख सकते हैं, one point five nine into ten to the power minus one, ये होगा। इसको मैं अलग से लिख देता हूँ, ठीक है। अब फिर हमने क्या किया, डेल एल, तो del L is equal to one point five nine, ये कितना है, ten to the power minus one. अगर इसको मैं न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर में ले जाऊंगा तो टेन की पावर कितनी हो जाएगी, प्लस वन। तो वन पॉइंट फाइव नाइन में अगर हम टेन से डिवाइड करेंगे, वन पॉइंट फाइव नाइन में अगर हम टेन से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट वन फाइव नाइन। कितना आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट वन फाइव नाइन। या इसी को हम क्या लिख सकते हैं, इसी को हम लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स। हमें पता है हम क्या करते हैं, जो थर्ड डिजिट पे अगर फोर से बड़ी वैल्यू हो, थर्ड डिजिट पर अगर फोर से बड़ी वैल्यू हो तो थर्ड डिजिट वाली वैल्यू को हटा देते हैं और उसके पहले वाली जो सेकंड डिजिट है उसमें वन ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने फाइव में वन ऐड कर दिया तो वो कितना हो गया, सिक्स। तो ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स परसेंट का चेंज आया, किसमें, लेंथ में ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स परसेंट का चेंज आया। अब उसी के साथ लास्ट में हमसे क्या पूछा है, स्ट्रेन हमसे। और थर्ड क्वेश्चन क्या है, ये तो हमारा था क्या, फर्स्ट, ये था सेकंड, और थर्ड क्वेश्चन क्या पूछा है, स्ट्रेन। तो स्ट्रेन का फॉर्मूला क्या रहेगा, डेल एल अपॉन एल।
यही formula fractional change in length. तो डेल एल की वैल्यू तो है हमारे पास, वैल्यू किस में लिखेंगे हम, मीटर में, और मीटर वाली वैल्यू क्या थी, ये थी मीटर वाली वैल्यू हमारी, ये मीटर वाली वैल्यू थी। फिर हमने टेन स्क्वायर से तो क्यों मल्टीप्लाई किया, क्योंकि तब हमें परसेंट निकालना था, तो वैल्यू तो ये आई थी, मतलब डेल एल की वैल्यू कितनी आई थी हमारे पास, one point five nine into ten to the power minus three metre, ये वैल्यू आई थी। अपॉन एल, एल क्या है, ओरिजिनल लेंथ, ओरिजिनल लेंथ कितनी थी हमारी, वन मीटर, तो हमने निकाल दिया वन क्या मीटर, ठीक है, ये मीटर क्लियर है। तो हमारे पास स्ट्रेन, स्ट्रेन कितना आ गया, one point five nine into ten to the power minus three metre, ये क्या आ गया हमारे पास, ठीक है, यहाँ हमारे पास आ गया स्ट्रेन, स्ट्रेन कितना आया, one point five nine into ten to the power minus three metre. या इसको भी हम क्या लिख सकते हैं, परसेंट में, परसेंट में ये वैल्यू भी उसी के इक्वल है, तो परसेंट में मतलब कितना लिख सकते हैं, one point six nine, one point zero point one six percent. ये जो स्ट्रेन है कितना जनरेट हुआ, strain zero point one six percent generate हुआ। इसी टाइप से हमने क्या परसेंट निकालना है, तो माइनस क्या किया, टू से टेन हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया, यही प्रोसेस वापस फॉलो की तो ये वैल्यू वापस आ जाएगी। तो हमसे क्या पूछा था, हमसे पूछा था स्ट्रेस, स्ट्रेन और चेंज इन लेंथ मतलब इलोंगेशन, जो वैल्यू गिवन थी वो हमने लिख ली। हमने स्ट्रेस का फॉर्मूला लगाया, ए, ए क्या किसका फॉर्मूला रहेगा, डायमीटर का एरिया, इसलिए डायमीटर लिख दिया, वैल्यू सब्सटीट्यूट की, मल्टीप्लिकेशन डिवीजन कर दिया, तो हमारे पास आंसर आ गया। फिर स्ट्रेन के लिए हमने यंग मॉड्यूलस का यूज़ किया कि यंग मॉड्यूलस क्या कहता है, Y is equal to stress upon strain. वहाँ से हमने स्ट्रेन का फॉर्मूला बना लिया, डेल एल अपॉन एल लिखा, एल यहाँ डिवाइड में था, उधर जाकर मल्टीप्लाई में सभी की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी, तो ये वैल्यू आ गई थी हमारे पास क्या, चेंज इन लेंथ, किस में आ गई थी, मीटर में, उसी को हमने किस में कन्वर्ट कर दिया, मिलीमीटर में। अगर परसेंट में निकालना है तो परसेंट में निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, हंड्रेड से मल्टीप्लाई, तो हमने हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया। फिर उसी टाइप से हमने क्या निकाल लिया, स्ट्रेन निकाल लिया। तो आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, पसंद ना आई हो तो डिसलाइक कर दीजिएगा। अगर इस वीडियो से रिलेटेड, इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई डाउट हो तो डाउट कमेंट में आप हमसे पूछ सकते हैं, कोई सजेशन हो तो वो भी कमेंट कर सकते हैं। बाय।